प्रश्न नौ का तीन, साइन थीटा और कॉस थीटा को टेन थीटा के पदों में व्यक्त करें। प्रश्न नौ का तीन, तो साइन थीटा और कॉस थीटा को टेन थीटा के पदों में व्यक्त करना है। तो सबसे पहले हम साइन थीटा को टेन थीटा के पदों में व्यक्त करेंगे। तो sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है। तो साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, यानी साइन स्क्वायर थीटा बराबर हो जाएगा एक minus cos square theta. Sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है, तो उसी सूत्र से साइन स्क्वायर थीटा बराबर एक माइनस कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे साइन थीटा है तो इसका अंडर रूट कर देंगे, क्योंकि वर्ग को बायां से दायां तरफ लाएंगे तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट। अगर यहाँ पे वर्ग रहता यानी साइन स्क्वायर थीटा होता तो बस एक माइनस कॉस स्क्वायर थीटा लिखते, लेकिन यहाँ पे सिर्फ साइन थीटा है इसीलिए इसको अंडर रूट कर देंगे। तो साइन थीटा बराबर क्या हो गया, अंडर रूट एक माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। अब इसको टेन थीटा के पदों में व्यक्त करना है, तो कॉस, कॉस थीटा को पहले हम सेक थीटा में बदलेंगे। क्यों बदलेंगे, तो सेक थीटा में बदलेंगे इसीलिए बदलेंगे कि देखिए sec square theta minus tan square theta बराबर एक होता है, यानी टेन स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा माइनस एक। तो इसको हम लिख लेंगे एक माइनस, अब कॉस, कॉस थीटा जो होता है सेक थीटा का उल्टा, यानी कॉस थीटा की जगह पे हम लिख देंगे एक बटा सेक थीटा, लेकिन यहाँ पे कॉस स्क्वायर है इसलिए सेक स्क्वायर थीटा लिखेंगे और अंडर रूट। अब यहाँ पे लघुत्तम ले लेंगे सेक स्क्वायर थीटा, तो सेक स्क्वायर थीटा गुना एक क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा माइनस एक, इस तरह लिख लेंगे इसका अंडर रूट। तो sec square theta minus tan square theta बराबर एक होता है, तो सेक स्क्वायर थीटा बराबर कितना हो जाएगा, एक जोड़ टेन स्क्वायर थीटा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सेक स्क्वायर थीटा के जगह पे एक जोड़ tan square theta, sec square theta के जगह पे क्या लिखेंगे, एक जोड़ टेन स्क्वायर थीटा।
माइनस एक। फिर सेक स्क्वायर थीटा है तो sec square theta minus tan square theta बराबर एक होता है, तो सेक स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा, एक जोड़ टेन स्क्वायर थीटा, इसका अंडर रूट कर देंगे, प्लस एक माइनस एक शून्य आ जाएगा तो उसको काट देंगे, प्लस एक माइनस एक है यानी शून्य आ जाएगा, तो क्या बचा यहाँ पे, टेन स्क्वायर थीटा बटा एक जोड़ टेन स्क्वायर थीटा, ये बचा और इसका अंडर रूट। अब देखिए टेन स्क्वायर थीटा का अंडर रूट है तो रूट से जब बाहर निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, टेन थीटा बटा एक जोड़ टेन स्क्वायर थीटा, तो एक जोड़ टेन स्क्वायर थीटा रूट में ही रहेगा, यानी आ गया इसका उत्तर टेन थीटा बटा अंडर रूट एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा। तो साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, टेन थीटा बटा अंडर रूट एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा। तो इस तरह साइन थीटा को टेन थीटा के पदों में व्यक्त कर देंगे। अब है कॉस थीटा को टेन थीटा के पदों में व्यक्त करेंगे तो लिखेंगे कॉस थीटा। तो कॉस थीटा जो होता है, देखिए cos theta into sec theta बराबर एक होता है, तो कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा सेक थीटा, यानी सेक थीटा को इधर लाएंगे तो भागम हो जाएगा, तो हम कॉस थीटा बराबर लिख लेंगे एक बटा सेक थीटा, यानी कॉस थीटा का उल्टा होता है सेक थीटा, यानी एक बटा सेक थीटा लिख लेंगे। अब सेक थीटा जो है तो sec square theta minus tan square theta बराबर एक होता है, तो, तो सेक स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा, माइनस टेन स्क्वायर थीटा को इस तरफ लाएंगे, यानी एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा, तो लिख लेंगे यहाँ पे बराबर एक बटा, अब देखिए सेक स्क्वायर थीटा बराबर एक जोड़ टेन स्क्वायर थीटा, एक जोड़ टेन स्क्वायर थीटा। तो सेक स्क्वायर थीटा बराबर होता है एक जोड़ टेन स्क्वायर थीटा, लेकिन यहाँ तो यहाँ पे तो बस सेक थीटा है, इसीलिए इसका अंडर रूट कर देंगे। तो ये आ जाएगा इसका उत्तर, यानी एक बटा अंडर रूट एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा। प्रश्न दस का पहला, यदि कॉस ए बराबर चार बटा पाँच हो तो त्रिकोणमितीय तादात्म्य के प्रयोग से कॉट ए और कॉसेक ए के मान ज्ञात करें। तो प्रश्न दस का पहला क्या दिया हुआ है हमें, कॉस ए बराबर क्या दिया हुआ है, कॉस ए बराबर चार बटा पाँच। तो त्रिकोणमितीय तादात्म्य के प्रयोग से कॉट ए और कॉसेक ए का मान ज्ञात करें। तो देखिए त्रिकोणमितीय तादात्म्य ये सब होता है, तो इसी का प्रयोग से कॉट ए और कॉसेक ए का मान ज्ञात करना है। तो कॉस ए दिया हुआ है तो हम सबसे पहले साइन ए निकाल लेंगे। क्या निकालेंगे, साइन ए। तो sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है, ठीक है। यानी अगर कॉस दिया हो तो हम साइन निकाल सकते हैं इस सूत्र से। तो कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, यानी कॉस स्क्वायर थीटा बराबर साइन स्क्वायर थीटा को इस तरफ लाएंगे, यानी एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। तो हम सबसे पहले साइन ए निकाल लेते हैं। तो साइन ए, तो साइन स्क्वायर ए बराबर क्या हो जाएगा, एक माइनस कॉस स्क्वायर ए, ठीक है। साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है, एक माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। तो थीटा की जगह पे यहाँ पे ए है, अब यहाँ पे साइन ए है, यानी इसका अंडर रूट कर देंगे। तो लिख लेंगे एक माइनस, अब देखिए कॉस ए बराबर कितना है, चार बटा पाँच, तो कॉस ए के जगह पे क्या रखेंगे, चार बटा पाँच। तो कॉस स्क्वायर ए है इसलिए इसका वर्ग कर देंगे। फिर से कॉस ए का मान कितना दिया है, चार बटा पाँच, तो कॉस ए के जगह पे चार बटा पाँच रखेंगे, क्योंकि यहाँ पे वर्ग है तो वर्ग दे देंगे और अंडर रूट इस तरह लिख लेंगे इसको। तो ये हो जाएगा एक माइनस चार का वर्ग क्या होता है सोलह, चार चौक सोलह और पाँच का वर्ग पच पचे पच्चीस, अंडर रूट पच्चीस लघुत्तम लेंगे तो पच्चीस गुना एक पच्चीस और यहाँ पे सोलह लिख देंगे अंडर रूट। तो पच्चीस में से सोलह गया तो पच्चीस में से सोलह गया तो नौ और बटा में क्या है पच्चीस है, तो अंडर रूट नौ बटा पच्चीस यानी क्या आ जाएगा, तो नौ का वर्गमूल तीन होता है और पच्चीस का वर्गमूल पाँच होता है। तो ये आ गया साइन ए बराबर, क्या आ गया साइन ए बराबर। अब, अब हमें क्या निकालना है, कॉट ए और कॉसेक ए। तो देखिए कॉट ए हमें निकालना है क्या, कॉट ए। तो कॉट ए बराबर यानी कॉट ए का सूत्र क्या होता है, तो कॉट थीटा बराबर होता है कॉस थीटा बटा साइन थीटा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कॉट ए बराबर हो जाएगा थीटा के जगह पे ए लिख देंगे यानी कॉस ए बटा साइन ए। तो कॉस ए, कॉस ए कितना दिया हुआ है प्रश्न में चार बटा पाँच, तो हम लिख लेंगे चार बटा पाँच बटा यहाँ पे बराबर का चिन्ह देंगे, साइन ए हम लाए हैं तीन बटा पाँच, साइन ए कितना लाए हैं तीन बटा पाँच। अब देखिए चार और पाँच ऊपर और सबसे नीचे वाला गुना हो जाएगा और बीच वाला, यानी इसको लिख देंगे चार गुना पाँच बटा पाँच गुना तीन, चार गुना पाँच गुन बटा पाँच गुना तीन, तो पाँच से पाँच खत्म हो जाएगा, यानी क्या आ गया चार बटा तीन। तो कॉट ए का मान आ चुका है, कॉट ए का मान कितना आ गया चार बटा तीन। अब हमसे पूछ रहा है कॉसेक ए, तो देखिए क्या पूछ रहा है कॉसेक ए।
तो हम जानते हैं कि sine theta into cosec theta, देखिए sine theta into cosec theta बराबर एक होता है, ठीक है। तो कॉसेक थीटा बराबर क्या हो जाएगा, साइन थीटा को इस तरफ भेजेंगे तो भागा में हो जाएगा, यानी एक बटा साइन थीटा। तो हम लिख लेंगे एक बटा साइन ए, कॉसेक ए बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा साइन ए, यानी कॉसेक का उल्टा होता है साइन, तो बराबर। अब साइन ए कितना लाए थे, तो साइन ए हम लाए थे तीन बटा पाँच, क्या लाए थे, तीन बटा पाँच। तो लिख लेंगे एक बटा तीन बटा पाँच। देखिए साइन ए हम कितना अभी निकाले थे ऊपर में, तीन बटा पाँच, तो इसको लिख लेंगे पाँच एक के साथ गुना हो जाएगा और बटा में तीन रहेगा। देखिए ये जो पाँच है वो एक के साथ गुना हो जाएगा, यानी उत्तर आ गया पाँच बटा तीन, पाँच गुना एक पाँच और बटा में तीन, यानी कॉसेक ए कितना आ गया पाँच बटा तीन और कॉट ए आ गया चार बटा तीन। तो यही दोनों इसमें पूछ रहा था कॉट ए और कॉसेक ए का मान। तो प्रश्न दस का पहला इस तरह हल करेंगे।